परिचय बच्चो आज हम सामय अवस्था के बारे में जानेंगे भौतिक सामय में किसी निकाई की वह सामय अवस्था समाहित है जिसमें उसका प्रावस्था रूपांतरण होता है उधारण के लिए नमक की घुलन शीलिता, जल का वाशबी करण आदी केल्शियम कार्बोनेट का विक्टन या हाइडोजन और आयूटीन के बीज अभिक्रिया जैसी रासाइनिक प्रक्रियाओं में सामय रासाइनिक साम में कहलाता है सामाने भौतिक सामय अवस्थाएं हैं ठोस और द्रव, द्रव और कैस, ठोस और कैस समांगी सामय अवस्थाओं में अभिकारक और उत्पाद समान प्रावस्था में होते हैं, जबकि रासाइनिक सामय अवस्थाओं में अभिकारक और उत्पाद अलग-अलग प्रावस्थाओं में होते हैं इसलिए पूरे मॉडिूल में हम सामय अवस्था के बारे में जानेंगे इस पार्थ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे भौतिक अवस्था में सामय अवस्था की व्याख्या करना द्रवों में ठोस या गैसों की घुलन शीलिता में सामय वस्था की व्याख्या करना रासाइनिक सामय वस्था की व्याख्या करना रासाइनिक सामय वस्था का नियम व्यक्ति करना समांगी सामय वस्थाओं की व्याख्या करना विश्मांगी सामयावस्थाओं की व्याक्या करना सामयावस्था इस्थिरांग के अनुप्रयोगों की चर्चा करना सामयावस्थाओं को प्रभावित करने वाले कारकों की चर्चा करना भौतिक अवस्था में साम में जब अभीकारक का सांद्रण स्थिर हो जाता है, तो इसमें कोई परिवर्थन नहीं होता है, और अभीक्रिया ठेरी हुई प्रतीत होती है। निकाई की ये अवस्था जिसमें कोई नेट परिवर्थन नहीं होता है, सामय अवस्था कहलाती है। ठोस द्रव सामय अवस्था जब एक शुद्ध ठोस पदार्थ को गर्म किया जाता है, तो ये एक निश्चित तापमान पर द्रव में परिवर्तित होने लगता है। इस तापमान पर पदार्थ की ठोस और द्रव अवस्थाएं दाप की दी गई दशाओं के तहट से अस्तित्व में होती हैं। वायू मंडलिये ताप किसी शुद्ध पदार्थ के लिए वह ताप जिस पर ठोस और द्रव अवस्थाएं से अस्तित्व में होती हैं। पदार्थ का सामान गलनांग या सामान हिमांग कहलाता है। गलनांग पर ठोस पदार्थ, पदार्थ की द्रवावस्था के साथ सामयावस्था में होता है। ये मानते हुए कि बर्फ और जल को 273 केल्विन यानी बर्फ के गलनांग पर एक पून रुपेन रोधी थर्मस फलास्थ में लिया गया है। इस निकाय का एक रोचक अभिलक्षन ये है कि तापमान तथा बर्फ और जल के द्रवेमान इस्थिर रहते हैं। ये बर्फ और जल के बीच गतिक साम में दर्शाता है। चुकि बर्फ और जल के द्रवेमान में कोई परिवर्थन नहीं होता है, इसलिए बर्फ से जल में जाने वाले अणुओं की संख्या, जल से बर्फ में जाने वाले अणुओं की संख्या के बराबर होती है. इस प्रकार सामय अवस्था पर गलनांग की दर पराबर हिमांग की दर द्रव वाश्प सामय अवस्था इस सामय को समझने के लिए आएए एक बंद पात्र में जल के वाश्पी करण का उधारन ले दे हैं जब जल की थोड़ी सी मात्रा को कमरे के तापमान पर एक निर्वातित पात्र में लिया जाता है तो ये वाश्पित होने लगता है सबसे पहले पात्र के भीतर कदाब पढ़ता है जैसे ही गैस प्रावस्था में अणूओं की संख्या बढ़ती है ये जल की सतह से टक्रा कर इसे ग्रहन कर लेते हैं ये संखनन कहलाता है प्रारंब में संखनन की दर वाश्पि करण की दर से कम होती है लेकिन गैस प्रावस्था के अणों में पृद्धी के साथ संघनन की दर बढ़कर वाश्पी करण की दर की बराबर हो जाती है इस अवस्था में ये कहा जाता है कि साम में स्थापित हो गया है इस प्रकार सामय आवस्था में वाश्पी करण की दर बराबर संगनन की दर ठोस वाश्प सामय आवस्था ठोस प्रावस्था से गैसी ये प्रावस्था तक सीधे मात्यमेक द्रव प्रावस्था से होकर गुजरे बिना ही इस्था नांतरन की प्राकरिया उर्थवपातन कहलाती है इसके विपरीत किसी गैस को सीधे ठोस में परिवर्तित करने की प्राक्रिया निक्षेपन कहलाती है आईए शुश्क बर्फ का उधारन देखें द्रवो में ठोस या गैसों की घुलन शीलता संबंधी साम में द्रवो में ठोस विलियन जिसमें और अधिक विलैकन ना घुल सके संत्रिप्त विलियन कहलाता है उधारन के लिए यदि हम जल में लगतार चीनी मिलाते रहें तो एक अवस्था ऐसी आती है जब और अधिक चीनी जल में नहीं खुलती है संत्रिप्त विलियन सामे की अवस्था समरूप होता है जब द्रव में चीनी की घुलनशीलता की दर अफक शेपन की दर के बराबर होती है तो सामे अवस्था स्थापित कही जाती है ये सामे अवस्था प्रकृति गतिक होती है इसे radioactive ताहीन चीनी के संत्रिप्त विलियन में radioactive विता युक्त चीनी की कुछ मात्रा मिलाकर प्रमाडित किया जा सकता है। ये अवलोकन किया गया है कि विलियन और radioactive ताहीन चीनी भी radioactive हो जाती है। द्रवों में gas sip जब एक cold ring की बोतल खोली जाती है तो उसमें घुली हुई carbon dioxide बहुत तेजी से बाहर निकलने लगती है। ये एक सामय अवस्था इस्थिती को दर्चाती है। दिया गय ताप पर गैसी अवस्था में विलाई के अणों और द्रव में खुले अणों के बीच एक सामय अवस्था होती है। इसे निम्न प्रकार से व्यक्त किया जा सकता है। द्रव में गैस की विलेता पर दाप के प्रभाव को हैंडी के निम्न दोरा व्यक्त किया जाता है। इस निम्न के अनुसार दिये गए तापमान पर किसी विलाई के दिये गए द्रविमान में खुली गैस का द्रविमान विलाई के उपर गैस के डाप के सीधे समानुपाती होता है। M सीधे समानुपाती है P के, M बराबर K P किसी द्रव में गैस की विलेता तापान में वृद्धी के साथ साथ घटती जाती है भौतिक प्रक्रम में शामिल समय अवस्था के समाने लक्षन 1. समय अवस्था पर निकाई के मापने योग के गुण धर्मनिस्थिर होते हैं 2. समय अवस्था पर दो विपरेत प्रक्रमों के बीच गतिक संतुलन होता है 3. केवल बंद निकाई में ही समय अवस्था प्राप्त की जा सकती है 4. जब सामयवस्था प्राप्थ हो जाती है तो सामयवस्था में शामिल पदार्थों की सांद्रता सहित एक वेंजक मौजूद होता है जो दिये का इत्लापान पर एक स्थिर मान पर पहुंचता है 5. सांदृता के स्थर मान का परिमान ये दर्शाता है कि सामयावस्था तक पहुँचने से पूर्व प्राक्रम किस सीमा तक हो चुका है रासाइनिक प्रक्रमों में सामयावस्था गदिक साम में अभिक्रियाएं जिनमें अभिकारकों को पुनह बनाने के लिए उत्पाद अभिक्रिया नहीं करते हैं अनुत क्रमनियें अभिक्रियाएं कहलाती हैं उधारन के लिए सिल्वर नाइटरेट सोडियम क्लूराइट के साथ अभिक्रिया करके सिल्वर क्लूराइट और सोडियम नाइटरेट बनाता है। अभिक्रियाईं जिनमें अभिकार्गों को पुनह बनाने के लिए उत्पाद अभिक्रिया करते हैं। उत्क्रम्लियें अभिक्रियाईं कहलाती हैं। उत्क्रम्निय अभिक्रियाओं को विपरीत दिशाओं की ओर संकेत करते दो तीर खीच कर निरुपित किया जाता है। उधारन के लिए हाइड्रोजन आयोडीन के साथ अभिक्रिया करके हाइड्रोजन आयोडाइट बनाता है। वो अवस्था जिस पर अभिकारकूं और वर्तन नहीं होता है। रासाइनिक सामय वस्था कहलाती है। सामय वस्था पर अग्रिम अभिक्रिया की दर, प्रतीब अभिक्रिया की दर के बराबर होती है। रासाइनिक सामय प्रकृती में गतिक भी होता है क्योंकि अभिक्रिया सामय वस्था पर रुकती नहीं है। रहती हैं। अब घटित होने लगता है। कारबन डायोकसाइड दाब में वृध्धी करती है। दाब में वृध्धी लगातार होती है। क्यूंकि अभिक्रिया आगे बढ़ती रहती है और अंत में स्थिर हो जाती है। और तब तक स्थिर रहती है, जब तक तापमान स्थिर रहता है। ये प्रतीत होता है कि अभी क्रिया एक ठेराव पर आ गई है, हाला कि CACO3 अभी भी उपस्थित रहता है। ये दर्शाता है कि निकाई ने सामयवस्था प्राप्ति कर ली है। रासाइनिक सामयवस्था का नियम और रासाइनिक इस्थिरांक द्रव्य अनुपाति क्रिया के नियम के अनुसार। इस्थिर्टाप पर किसी रासायनिक अभिक्रिया की तर अभिकारक अव्यवों के आणविक सांद्रण के गुडनफल के सीधे अनुक्रमन उपाती होती है। साथी प्रतेक सांद्रण पत की खात कमान रासाइनिक समीकरण में उस अवियव के संख्यात्म कुडांक के बराबर होता है। आईए एक साधारण उतक्रमन अभिक्रिया पर विचार करें। अभिकारक A और B उतपाद C और D बनाने के लिए अभिक्रिया करते हैं। सामे मिश्रण में सांद्रताएं निम्न प्रकार से संबंदित हैं। इसे समीकरण एक नाम दें। समीकरण एक सामे समीकरण कहलाता है। के सी सामे इस्थिरांक कहलाता है। और पद सामे अवस्था इस्थिरांक व्यन्जक कहलाता है। निम्न प्रकार की सामान अभिक्रिया के लिए, सामय अवस्था इस्थिरांग के लिए व्यन्जक को निम्न प्रकार से लिखा जा सकता है, जहां C इंगित करता है के को, अर्थात के C को मोल प्रती लीटर की सांद्रताओं में व्यक्त किया जाता है. समांग सामयावस्था इन अभी क्रियाओं के लिए सामयावस्था इस्थिरांग को केपी द्वारा दर्शाया जाता है। एक बार लीटर प्रती मोल केल्विन एन बठे वी को मोल प्रती लीटर में सांद्रता सी के रूप में और पी को बार में व्यक्त किया जा सकता है। इसलिए पी बराबर सी आर टी। सामान अभिक्रिया के लिए के पी का मान है जहां सी डी ए और बी के करमशा पी सी पी डी पी ए पी भी आशिक दाप है। और इसे हल किया जा सकता है। के पी और के सी के बीच संबंध है। के पी और के सी गुणा आर टी की घात डेल्टा एन जहां संतुलित रासायनिक समिकरण में डेल्टा एन बराबर गैसिये उत्पादों के मोलों की संख्या गैसिये अभिकारकों के मोलों की संख्या दाप को विश्मांग सामय वस्था एक है अर्थाद द्रवरूब में H2O परावर एक इसलिए सामय वस्था इस्थिरांग के अनुप्रयोग सामय वस्था इस्थिरांग के लक्षन सामय वस्था इस्थिरांग का मान अभिकारी अव्यवों की प्रारंबिक सांद्रता पर निर्भन नहीं करता है सामय अवस्था इस्थिरांग का मान ताब बदलने के साथ बदलता है उत्क्रम्निय अभिक्रिया के लिए उत्क्रम अभिक्रिया के सामय अवस्था इस्थिरांग अग्रवर्ती अभिक्रिया के सामय अवस्था इस्थिरांग का वित्क्रम होता है सामय अवस्था इस्थिरांग उत्प्रेरक की उपस्तिती पर निभर नहीं करता है यदि सामय अवस्था इस्थिरांग को सांदृता के पदों में व्यक्त किया जाता है तो विभिन अभिक्रियाओं के लिए इसके मात्रक अलग-अलग होते हैं अभिक्रिया की सीमा का अनुमान लगाना सामय अवस्था इस्थिरांग का परिमार हमें उस सीमा के बारे में बताता है जिसके लिए अभिकारकों को सामय अवस्था प्राप्त करने से पहले उत्पादों में रुपांदरित किया जाता है अभिक्रिया की दिशा का अनुमाल लगाना क्यों पी द्वारा दर्शाय जाता है सामानने अभिक्रिया के लिए यदि QC केसी से अधिक है तो नेट अभिक्रिया पश्चवर्ती दिशा में होती है जो अभिकारकों की दिशा है यदि QC केसी से कम है तो net अभिक्रिया अगर्वर्ती दिशा में होती है, जो अभिकारकों की दिशा है. यदि QC बराबर केसी, तो अभिक्रिया सामयवस्था में है, अर्थात net अभिक्रिया नहीं होती है. सामे सांद्रताओं की गड़ना चरण एक सामे के लिए रासाइनिक समीकरण लिखें चरण दो अभी क्रिया के लिए सामे वस्था इस्थिरांक व्यंजक लिखें चरण तीन सभी अज्यात सांद्रताओं को एकल चर एक्स के पदों में व्यक्त करें चरण चार सामयवस्था इस्थिरांग के व्यंजक में सामयवस्था सांद्रताओं यानी X के पदों में उसको प्रतिस्थापित करें चरण 5 X के लिए समीकरण हल करें चरण 6 सामय अवस्था सांद्रताओं की गड़नां के लिए चरण तीन के व्यंजकों में X के लिए प्राप्त किये गए मान प्रतिस्थापित करें सामय अवस्था इस्थिरांग के अभिकरिया भागफल Q तथा गिप्स उर्चा जी के बीच संबन्द विशिष्ठ निर्धारित दशाओं में निगाय से सोतंत्र रूप से उपलब्द उर्चा जिसे उप्योगी कारे में लगाया जा सकता है गिप्स उर्चा कहलाती है संबंध है, इसे समीकरण एक के रूप में नाम दें, जहां ये मानगिप्स उर्जा दर्शाती है हम जानते हैं कि सामय वस्था पर Q बराबर K और Δेल्टा जी बराबर शुन ने समीकरण एक से पुनर्वेस्थित करने पर प्राप्त होता है ये समीकरण ताप और सामय वस्था इस्थिरांग के मानगिप्स मुक्त उर्जा परिवर्टन से संबंदित है सामय वस्था इस्थिरांग है यदि मानक गिप्स मुक्त उर्जा में परिवर्तन शून से अधिक है, तो के एक से कम होता है, जिससे अगर अभिक्रिया आसान हो जाती है. सामय अवस्था को प्रभावित करने वाले कारग, सांद्रन, ताप, दाब जैसे प्राचलों के प्रभाव का अधियन लाशात लिए सिध्धान्द की मदद से किया जा सकता है. इसके अनुसार, यदि एक निकाए सामय अवस्था में सांद्रन, दाब या ताप में परिवर्तन के अधिन है, तो सामय अवस्था उस दिशा में अगरिसर होती है, जिस दिशा में परिवर्तन का प्रभाव समामत हो जाए. सांद्रता परिवर्तन का प्रभाव लाश शातलिये सिध्धान्द के अनुसार, जब सामय अवस्था वाले निकाए में अवियफ की सांद्रता बढ़ जाती है, तो सामय अस्थानांत्रित हो जाएगा, जिससे मिलाए गए पदार्थ का उप्योग हो सके. मानकी सामय अवस्था पर अभिकारकों में से किसी एक अभिकारक को मिलाया जाता है, तो अभिकारकों का उप्भूग करने के लिए सामय अगरी दिशा में इस्थानांत्रित होगा. दूसरी तरफ यदि उत्पादों में से किसी एक उत्पाद को मिलाया जाता है तो उत्पादों का उपभूग करने के लिए साम में उत्क्रम दिशा में इस्थानांत्रित होगा उधारन के लिए नमी वाले दिन हमें ज्यादा पसीना आता है नमी वाले दिन पसीना ज्यादा निकलता है क्योंकि आसपास की वायू में जल वाश्प की मात्रा अथिक होती है और हमारा शरीर जल वाश्प के रूप में जल को नश्ट नहीं कर सकता सामय वस्था को प्रभावित करने वाले कारक दाप परिवर्तन का प्रभाव लाँ शातिलिये सिध्धान्थ के अनुसार वाहे दाप में वृध्धी सामय वस्था को इस प्रकार से प्रभावित करेगी कि दाप कम हो जाए इस कार्थ है कि साम में उस दिशा की ओर इस्थानांत्रित होगा जिस तरफ गैसी पदार्थों के मोलों की संख्या सबसे कम है। इस इस्थिती में साम में अग्रितिशा में अग्रिसर होगा। अक्रिय गैस के योग का प्रभाव। स्थिरायतन पर अक्रिय गैस निगाए का कुल दाब बढ़ा देती है। लेकिन अभीकारकूं एवं उत्पादूं का आंशिक दाब समान रहता है। और साम्य अवस्था अपरिवर्तित रहती है। स्थिरदाब पर अक्रिय गैस का योग आयतन को बढ़ा देगा। इसलिए इस प्रभाव को संभारित करने के लिए साम में उस तरफ इस्थरांत्रित होगा। जिस तरफ मोनों की संख्या अधिक हो गई है। उधारण के लिए स्थिरदाब पर अक्रिय कैस का योग सामे को उतक्रम दिशा की ओर अग्रिसर करेगा। ताप परिवर्तन का प्रभाव रासायनिक सामय वस्था में दो अभिक्रियाएं शामिल होती हैं। उत्पादों के पक्ष में और दूसरी अभिकारकों के पक्ष में होती है। यदि एक अभिक्रिया उश्मा क्षेपी है तो दूसरी उश्मा शोशी होगी। उधारण के लिए अग्र अभिक्रिया उश्मा क्षेपी और उतक्रम अभिक्रिया उश्मा शोशी है। अब यदि ताप बढ़ाया जाता है तो साम में उतकरमदिशा की ओर अग्रिसर होता है, क्यूंकि ये मिलाए गई उश्मा के प्रभाव को समाप्त कर देता है। यदि ताप घटाया जाता है, तो साम में अग्रितिशा में इस्थानांत्रित होगा, इसलिए निम्नतापमान अमोनिया के निर्मान के पक्षि में होगा. क्या आप जानते हैं? यानि AFO-SR द्वारा 2.2 मिलियन डॉलर का पुरस्कार प्रदान किया गया, बुनियादी अनुसंधान पहल BRI पुरस्कार आशान्त प्रवाहों पर तापिये एवं यांत्रिक आसामय अवस्था प्रभावों विशेश रूफ से सीधे संख्यात्मक अनुकरणों, आण्विक अनुकरणों एवं प्रयोगों के द्वारा उर्जा विनिमाई के लिए मौलिक तंत्र में अध्यन के लिए दिया गया है सारांश आईए हमने जोखु सीखा है, उसे संख्येप में दोहराएं जब अभिकारक का सांद्रन स्थिर हो जाता है, तो इसमें कोई परिवर्थन नहीं होता है, और अभिक्रिया रुकी हुई प्रतीत होती है निकाई की ये अवस्था, जिसमें कोई नेट परिवर्थन नहीं होता है, सामय अवस्था कहलाती है गलिनांग पर ठोस पदार्थ, पदार्थ की द्रव अवस्था के साथ सामय अवस्था में होता है द्रव और वाश्ब अवस्था के बीच सामय अवस्था में वाश्बी करण की दर बराबर संखनन की दर ठोज प्रवस्था से सीधे कैसिये प्रवस्था में रूपान्तरण ओर्धवपातन कहलाता है और इसके विप्रेत रूपान्तरण निक्षेपन कहलाता है एक विलियन संत्रिप्त कहा जाता है यदि और अधिक विलै कड़ों को घोला नहीं जा सकता द्रव्य अनुपाती क्रिया के नियम के अनुसार स्थेड़ताप पर किसी रासायनिक अभिक्रिया की दर अभिकारक अव्यवों के आणविक सांद्रण के कुणन फल के सीधे अनुक्रम अनुपाती होती है साथी प्रतेक सांद्रण पत की घात कमान रासायनिक समिकरण में उस अभियव के संख्यात्म कुणां के बराबर होता है यदि अभिकारक और उत्पाद एक इही प्रावस्था में हों तो इस्थापिच सामयवस्था समांगी सामयवस्थाएं कहलाती है सामय वस्थाएं जिनमें शामिल पदार्थ विभेन प्रवस्थाओं में उपस्तित होते हैं विश्मांगी सामय वस्थाएं कहलाती हैं सामय वस्था इस्तिरांक के अभिकरिया भागफल क्यों और गिप्स उजा जी के बीच संबंध है सामय वस्थाओं को प्रभावित करने वारे कारक सांद्रण परिवर्तन, दाप परिवर्तन, अक्रिये कैस योग, ताप परिवर्तन और उत्प्रेरक का प्रभाव है